नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका बने चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, जैसा कि हम कई बार देखते हैं कि हमारे पेड़ अच्छी वैरायटी के लगाने के बावजूद भी ग्रोथ नहीं कर पाते। कई भाई सोचते हैं कि हमारी ज़मीन ख़राब है या इसमें पॉपुलर की पकड़ अच्छी नहीं है। वो एक वो भी कारण हो सकता है कि आपके पॉपुलर उससे ना तैयार हो। लेकिन एक जो मैं कारण आपको बताऊँगा, किसान साथियों, पॉपुलर पूरे एक साल के हो चुके हैं और ये पॉपुलर जब इन्हें लगाए गए थे तो गन्ने की जो मुंडी होती है, गन्ना कटने के बाद जो उसकी दोबारा मुंडा रखते हैं, हमारे यहाँ पर मुंडी बोलते हैं उसको तो उसमें पॉपुलर लगाए थे। और ये देखिए आपके सामने हाथ में पूरे आ चुके हैं, सात आठ आठ इंच तक के पेड़ हैं। कोई एक दो पेड़ इसमें सही है जो बारह तेरह इंच के साइज़ का हुआ है। अगर किसान साथियों ये पेड़, ये इन पेड़ को लगाकर गन्ने की बुआई की जाती है, गन्ना बोकर ये पेड़ लगाए जाते, तो आज जैसा ये खेत है, जैसे पानी की अच्छी खासी बिजली का ट्यूबवेल है, पानी की भी यहाँ पर कोई कमी नहीं है, ज़मीन भी अच्छी पकड़ वाली है पॉपुलर की। तो किसान साथियों पॉपुलर चौदह पंद्रह इंच के इस समय हो चुके होते, क्योंकि फरवरी का महीना भी ख़त्म होने जा रहा है और एक साल के पेड़। तो किसान साथियों पॉपुलर के पेड़ हैं जो गन्ने के मुंडे में लगाए गए थे, तो कई भाई ऐसा करते हैं कि गन्ने के मुंडे में पॉपुलर लगा देते हैं कि जिससे गन्ने का मुंडा भी अच्छा होगा और पॉपुलर भी। तो किसान साथियों ऐसा करना हमारा गलत है। वो कोई एक दो खेत होगा जिसमें पॉपुलर के खे पेड़ गन्ने के मुंडे में तैयार होते हैं, बाकी ज़्यादातर पेड़ कम तैयार होते हैं, कम ग्रोथ करते हैं। जैसा कि इन पेड़ों ने कि आप देख सकते हैं, हाइट तो इनकी थोड़ी बहुत ही ठीक है, लेकिन जो इन्होंने मोटाई ली है वो उम्र के हिसाब से कम है, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर। और कुछ पेड़ तो इससे भी पतले हैं जो इसके अंदर खड़े हैं। तो किसान साथियों आप ऐसी गलती ना करें, जब आपको चार पाँच साल के लिए पॉपुलर खड़े रखने हैं तो खाली खेत हो, पेड़ लगाकर अच्छी बुआई करके उसमें पेड़ लगाएं, या गन्ने की बिजाई करके इसमें पेड़ लगाएं, या पेड़ लगाकर गन्ने की बिजाई करें फरवरी के अंदर। मुंडे में पॉपुलर लगाने की गलती ना करें, क्योंकि मुंडे की जो धरती होती है वो सख्त हो चुकी होती है और <clears throat> उसकी बुआई एक साल से डेढ़ साल से नहीं हो पाती, जिसकी वजह से पॉपुलर की जो जड़ें फैल नहीं पाती। और दूसरा कारण, जो गन्ने के मुंडे की नीचे की जड़ें होती हैं, गन्ने की जड़ें, वो काफ़ी फैल जाती हैं, जिससे पॉपुलर को ग्रोथ करने में पूरा पोषण नहीं मिल पाता और उसकी ग्रोथ अच्छी नहीं हो पाती, क्योंकि जड़ों को फैलने के लिए जगह नहीं मिलती। इसकी जड़ों में किसान साथियों दो दो ढाई ढाई फीट तक कुछ भी नहीं होना चाहिए। जैसा कि हम गन्ने की बुआई करते हैं तो दो दो ढाई ढाई फीट इसके आसपास जगह भी बच जाती है पॉपुलर के, जिससे हमारे पॉपुलर मुंडे में गन्ने के गन्ने के अंदर अच्छे से तैयार होते हैं। तो किसान साथियों आप ऐसी गलती ना करें, चार पाँच साल के लिए आप खेत में पॉपुलर लगाएंगे और आपके पॉपुलर न अच्छे होंगे, इससे आपका मन भी टूटेगा पापुलरकीkheti करने में। किसान साथियों ये खेती कम समय में ज़्यादा मुनाफा देने वाली खेती है, इसलिए इस खेती को तरीके से करें। हम भी आपको वीडियो के माध्यम से यही जानकारियाँ देते हैं कि पॉपुलर हम जल्दी कैसे तैयार करें। और रही दूसरी बात, आपको खाद डालना है, देसी खाद डालकर भी आप पॉपुलर लगा सकते हैं। अगर आपको गन्ने के मुंडे के अंदर पॉपुलर लगाने भी हैं तो उसके अंदर किसान साथियों, आप उसके तरफ़, चारों तरफ़ से दो दो ढाई ढाई फीट, तीन तीन फीट तक जो भी जड़ पॉपुलर की आती है उसको निकाल ले और अच्छे से खुदाई करके तब उसके अंदर पॉपुलर लगाए, तब हो सकता है कि आपके पेड़ अच्छे ग्रोथ कर सके। अगर आपको उसके अंदर लगाने ही हैं, वैसे तो ना लगाएँ, क्योंकि आप एक साल को छोड़ सकते हैं। अगर आपने वो एक साल नहीं छोड़ा तो आप तीन साल की बजाय, चार साल की बजाय छः सात साल पर जाकर अटक जाएँगे। तो किसान साथियों, आज की जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।